राहूल गांधी ने पियम मोधी पर साधा निशाना कहा जवान टेंट में पियम जहाज में कॉंग्रेस सांसर राहूल गांधी ने ट्वीट कर पियम मोधी पर निशाना साधा है उन्होंने पियम मोदी पर तंज करते हुए कहा कि देश के जवान भैंकर सर्दी में साधान टिंट में रह रहे हैं और पियम इस सबसे अलग महगे जहाजों में घूम रहे हैं राहूल गांधी ने एक खबर को शेर करते हुए एक बाते लिखी हैं इस खबर में बीजेपी के पूरु सांसत के हवाले से चीनी सैनकों के पैंगौंग जील तक आने और भारते सैनकों के टिंट में रहने की बात कही गई हैं राहूल ने ट्वीट कर लिखा देश के जवान भैंकर सर्दी में साधान टिंट में गुजारा करते हुए भी चीन के आकर्मन का डट कर मकाबला करते हैं जबकि देश के पी-एम 84 सो करण के हवाई जहाज में घुमते हैं और चीन का नाम तक नहीं लेते हैं किसे मिले अच्छे दिन राहूल गांधी ने जो खबर इस ट्वीट में सेर की हैं वा खबर एक अकबार की हैं जो 29 अक्टूबर को एक आटकर में प्रकासित हुई थी जिसमें कहा गया है कि चीनी सनकों ने भारते सिमा में पैंगौंग जील के इलाके में घुसपैट कर ली है श्पेसल डेस्क टीवीवन इंडिया